हलो फ्रेंड्स वेल्कम बेक टो मैं चैनल कैसे हैं आप सब तो आज जो मैं वीडियो लेके आई हूं उसमें मैं आपको बताऊंगी कि मैंने सरोजनी नगर मार्केट से क्या शॉपिंग करी है क्योंकि पिछला मेरा वीडियो आपने देखा था मैं सरोजनी नगर गई थी वहा और अपको लगी कि मैंने कुछ वहाँ से समान महंगा खरीदा है तो मुझे कमेंट जरूर कीजेगा और अगर आपको लगी कि नहीं ठीक खरीदा है तो भी आप मुझे कमेंट करिएगा तो चलिये स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले मैंने वहां से लेए हैं थोड़ी से क्योंकि आपको बता है सर्दियों का सीजन शुरू हो गया है तो मैंने एक हलका साथ स्वेटर वहां से खरीदा है और यह मैंने लोकल नहीं खरीदा है यह मैंने वहां एक शॉप से खरीदा है तो यह जो स्वेटर है as you can see it's very beautiful sweater प्रिंट है और डिजाइन है और यहां पेज में sequence भी है तो यह sweater मुझे पढ़ा है 550 का यह उसने मुझे 800 का कोट किया था बट यह मुझे वहां से 550 का मिला है और यह बहुत ही प्यारा नेक्स्ट चो मैंने करीदा है अभी festival सीजन है तो यह बहुत ही हलकी सी मैंने कुर्ती और प्लाजो का सेट लिया है और इसमें यह फॉइल प्रिंट है वैसे कहते हैं फॉइल प्रिंट होने से निकल जाता है तो मुझे फूरा सा केयर कर भी पड़ेगी क्योंकि मैंने फर्स के साथ यह प्लाजो भी है और प्लाजो की जो लेंग है वो भी अच्छी है और काफी इसमें घेर भी है आप देख सकते हैं और यह सेट मुझे only 550 का मिला है गाइस तो 550 में I don't think it's a bad deal क्योंकि पूरा स्मूट अगर आप सिल्वानी में जाते हो तो इतनी को सिला ही लग जात स्कूर्ट यह जो स्कूर्ट है यह जस्ट 200 रुपीस की है और यह भी I think सिल्क टाइप का कुछ कपड़ा है चंदेरी प्रिंट है इसका और बहुत सुन्दर अट्रक्टिव डिजाइन है तो मेरे पास अगर रैट कुर्ती है तो मैं उसके साथ भी इसे मैच कर सकती हूं या मरजेंटा कुर्ती है उसके साथ भी और यालो के साथ भी मैं इसको पेयर कर सकती हूं नेक्स्ट मैंने एक यह आफ पैन खरीदा है जीन्स का और यह जस्ट 100 रुपीस का है और यह मैंने अपनी डॉजर के लिए लिया है तो कपड़े मैंने वहां से जादा नहीं खरीदे है तो छोटी मोटी चीज़े क्योंकि डेकोरेटिव टाइम अब आ रहा है दिवाली का टाइम आ रहा है तो मैंने उसी के लिए थोड़ी सी शॉपिंग और की है मैंने यह कुशन कवर लिये है यह सीक्वेंस में है फ्रन में पूरा सीक्वेंस है और तीछे इसमें वैलविट क पांच पड़े और यह 12 x 12 के हैं इसमें बड़ा साइज भी आता है 16 x 16 का बट क्योंकि बड़े मेरे पास प्लेन है तो उसके साथ मैं इसको पेर करूंगी क्योंकि मेरा जो घर का मैंने पेंट कराया है और जो वर्पल कलर के करटेंस है उसके साथ मैंने यह मैचिंग के और यह चुटे चुटे प्लावर वास जो है यह 100 रुपीज के पाइव थे राइक तो मैंने यह तीम लिए तो उसने मुझे 50 रुपीज के तीम दिये थे मैंने आपको बताया भी था मापे तो यह प्लेन वाइट थे लाइक दिस बट मैंने इसके उपर जूट की रोप को इस तरीके से लपेट के थोड़ा सा और डेकोरेटिव बना दिया यह पेर मुझे मिला था 100 रुपीज का यह मैंने एक पे जूट रोप लपेटा हुआ यह पे नहीं ताकि मैं आपको डिफरेंस दिखा सको क्योंकि जूट रोप से इसकी ब्यूटी और बढ़ जाएगी इस सब्सक्राइब के और एक में गनेश जी का स्टेच्यू था बट मुझे यह बैल वाले ज्यादा अच्छे लगी कोई से ज्यादा इनकी बूटी मुझे अच्छी लगी तो यह ज़स्ट हंडेड रुपीज का मुझे मिला है हलां कि गाईद मुझे लगा कि यह हंडेड रु नेक्स मैंने एक ही केंडल ली है यह स्टोट ए बकेट अक्चुली इस अ कैंडल आज यह बहुत चोटी सी कैंडल है बहुत प्यारी कैंडल है यह मैंने दिवाली डेकुरेशन के लिए ली है और यह जस्ट फिफ्टी रुपीज की है प्लस मैंने यह फीडी है और यह वाल को चिपक जाती है अपने आप साथ होती है यह और यह भी प्रिफ्टी रुपीज की है तो यह मैंने अपने कर्टैन और अपने कुशन की मैचिंग की लिए है नेक्स्ट मैंने इक लिए सेट लिया है गाइस कि मुझे एकसी और सिदाई सिल्वर प्रेटी जूलरी बहुत पसंद है तो यह आप किसी भी ओकेजन पे चाहे आप साड़ी पहन रहे हैं सूट पहन रहे हैं या बैस्टन पहन रहे हैं सबके साथ जाएगी यह बहुत प्या और यह हेरबन पल हेरबन मुझे 30 रुपीज का मिला है तो यह कुछ पांच या छे मैने लिए हैं उसके अलावा मैंने एक एक कर्टें और लिया है यह दो कर्टेंस के बीच में लगाते हैं और यह बहुत ही प्यारा है और इसके बीच में गोल्डन कलर के बीट्स लगे हु लाइब में लास्ट गाइस मैंने यह लिया है यह दाइनिंग टेवल कवर है यह फैब्रिक का है और यह नेट फैब्रिक का है यह मुझे वहां से 300 रुपीस का मिला है और यह बहुत सुन्दर है हाला कि इसके उपर आपको एक प्लास्टिक का प्लेन मैट लगाना मैंने पुछी के नीचे के लिए लिया है इस यह वाले स्लिपर्स भी मैंने अपने बेटे के लिए लिए है वो 3.5 यह का है और यह मैंने लिए हैं 200 रुपीस के और यह बहुत ही प्यारे है तो यह मेरी फोड़ी से शॉपिंग है गाइस वोफुली आपको पसंद राया और इसी समान से इस बार मैं अपना घर डेकोरेट करूंगी दिवाली पे तो आप ज़रूर देखिएगा मेरा नेक्स वीडियो उसमें मैं आपको दिखाऊंगी अपना लीविंग रूम का डेकोरेशन जो की मैंने डियावाई चीजों से और इन सब छोटी-छोटी बहुत ह कि कम खीमत वाले चीजों से किया है होफुली आपको डेकोरेशन बहुत पसंद आएगा पैंडेमिक टाइम में हर कोई लो बजट से अपना घर डेकोरेट कर रहा है और चाइनीज चीजे नहीं ले रहे हैं तो हम ये इंडियन चीजों से ही अपना घर कैसे डेकोरेट कर सकत हैं I really appreciate तो मेरे next वीडियो में मिलते हैं living room decoration के साथ साथ तो तब तक के लिए good bye अपना खियाल रखी धन्यवादी